मौन भागवत अभी बेयान आया 25 दिसंबर को उन्होंने कहा कि 25 दिसंबर को जो बेयान आया उनका उसमेरोंने कहा कि चाहे कोई सी भाशा बोलने वाला हो चाहे किसी प्रांथ कर रहने वाला हो चाहे किसी जगा कुछ करता हो ELISA को मानता हो चाहे किसी तरह की पूझा पिडाती करने वाला हो चाहे किसी धार्मिक विचार वाला हो या इश्वर को नहीं मानने वाला हो लेकिन अगर वह हंदुस्तान में रहता है तो यह 130 करोड़ यह पुरा हिंदू समाज है, यह सब हिंदू है, यहां के रहने वाला सब अगर यहां के बाशन ले हिंदू कहलाएं, तो कर्स्टिटिशन में लिखिये ना, तो फिर यह सी ए खतम हो जाएगा है, सब्सक्राइब दे चैनल और प्रेस दे बेल आइकन तो नेवर मिस आ वीडियो, ब्रादराने कराम, बहुत संगीन सूरते हाल से दोचार है, दोचार है यहां मुसल्मान लगातार, उसमें हमारे वजिर आदम का बेयान आया है कि जो लोग इस कानून के मुखालफत कर रहे हैं, वो मुखालफत गहर कानूनी है, कानून बनाया उस कानून के मुखालफत गहर कानूनी है, बड़े लीगल सी बात हो गई है, अपने आप में एक कानूनी जिम्ला हो गया, ये पार्टी जब वजूद में आई थी भारतिय जन्ता पार्टी तो एक विरोध एक कानून था वो जो लगी थी उसमें इनोंने विरोध प्रदर्शन किये थे फिर इसमें से ज़्यादा तर लोग जेल गए थे और उसके नतीजे में पार्टी वजूद में आई थी इंतिकाल हो गया उनका मिनिस्टर थे अरुन जेटली इस्टूडन्ट लीडर थे इन्होंने बहुत एजिटेशन किये थे एमदाबाद में किये थे पटना में किये थे आग लगाई थी मतलब बाब ने लगाई थी मैं यह नहीं कहता है उन्होंने लगाई थी जिसे वो लीड कर रहे थे जगा जगा बहुत आग लगाई थी और बहुत तोट भुड़की थी वो तो फिर मिनिस्टर हो गएं और काबले इसब थे हूं उसे के दर या वो लीडर बने थे भारती जन्ता पारटी में एक मिनिस्टर थे जब एमर्जंसी के बाद पिर ये एक जन्ता पार्टी बनी थी फिर उसमें से वो तूट गए यह उसमें से यह लग भरती जन्ता पार्टी बनी यह पहले जन्ता पार्टी कहसा थी बहुत सी पार्टी उसमें एक मिनिस्टर थे जॉर्ज फर्नांडिस साब बड़े पुराने सियासी थे उन्होंने बड़ा मश्जूर है बड़ोधा डाइनामाइट केस मतलब उस दोर के लोगों के लिए बड़ा मश्जूर है वो डाइनामाइट के साथ पकड़े गए थे स्पोर्टक पदार तो डाइनमाइट्स की बहुत गड़ी तादाज में स्टिक्स के साथ हुए जगा जगा उन्हें भम धमाके करने थे पकले गए वो जेल में रहें मुकदमा चला मुकदमा जो उन्होंने प्लीड किया था उसमें बहुत खुलकर ये बात रखी थी राइट टू रिबल कि अगर कानून कोई ऐसा हो कि जो लोगों पर जल्म करने वाला हो तो उसके खिलाफ बगावत का हक है बजाए इसके के हम ये कहें कि हम कानून का हर जो भी बना दिया जाए उसका पालन करते हैं तो राइट टू रिबल उन्होंने सुप्रिम कोर्ट के अंदर जो बगावत के हक के उपर केस लड़े थे हो केस चल रहा था उसके बाद अमर्जनसी खतम हो गई तो उनको रिलीस कर जिया गया सारे चार्जस खतम हो गए उनका वो सियासी केस था डाइनमाइट के साथ पकड़ा जाना तो सियासी केस नहीं था सियासी केस उनको कैद करना हो नहीं उनके साथ डाइनमाइट नहीं होते हैं और उनके बयान के उपर किसी बयान के उपर उनने पकड़ा जाता तो कहा जाता कि सियासी ही ये पुलिटिकल केस है तो हकुमत ने उन पे से सारे केसे वापस ले लिए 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 गया और वो खत्म हो गया बगावत थी, मुसल्फ बगावत थी, धमाके करने वाली थी, बंप छोड़ने वाली थी और उसे खत्म कर दिया गया इसलिए के उनकी फिक्र ये सोच जो थी जिस पार्टी के अंदर आए वो खुद बगावत की थी, उस निजाम के खिलाव हो सही थी वो निजाम जो जिसके अंदर लोगों को कुछला गया था उस निजाम के खिलाव जितने लोग खड़े हुए थे, वो सही थी तो इस वक्त ये रैट था, उस वक्त ये हक था और उस वक्त ये भी हक था कि जग़ जग़ डाइनमैट के धहमाकी किये जाएं और वो खत्म हो जाने के बाद जब वो हट गए पावर से ये दूसरे पावर में आए तो वो सारे चार्जेज़ और इलामात खत्म करके उनको जायस करार दिया गया और फॉरन उनको मिनिस्टर बनाए गया पहली मिनिस्टरी के अंदर बहराल ये तो तारीख है लोग जो कुछ करते हैं खुद जो कुछ करके खुद पावर में आते हें फिर उसे खुद इस्तेमाल करते हैं तो उसी को जलू कहते हैं लेकिन इसके अंदर कानून तो सबको मालूं है आपको अब कोई ऐसा नहीं जिसे ये कानून जिसका विरूद इस वक्त हो रहा है मुखालिफत जिसकी हो रही है मुख्तसर के बाहर से तीन मुलकों से जिसमे के एक बड़ोसी भी नहीं हमारा तीन मुलकों से जो लोग यहां हिंदुस्तान में आगे हैं दोजार चौदा तक उसमें से हिंदू, इसाई, सिख, पार्सी, जैन इनको और बौद इने तो शेहरियत दी जाएगी मुस्क्वानों को नहीं दी जाएगी इसके उपर मुखालबत हो रही कि यह बेंसाफी का कानून या इजिटेशन हो रहे है इलफ जो आया हिंदू इसके अंदर एक सिख तो ठीक है जैन भी ठीक है, पार्सी भी ठीक है बौद भी ठीक है हिंदू क्या है असल में तो सवाल इसमें यह उठना चाहिए और यह हमें लोगों से करना चाहिए आवाम में की अदालत में जाना चाहिए बड़ी तादाद के अंदर के हिंदू क्या है जैन हम समझ तकते हैं जैन को बता सकते हैं के जैन कौन है उसकी तारीफ बयान कर सकते हैं बहुत की तारीफ बयान कर सकते हैं हम सिख की तारीफ बयान कर सकते हैं हिंदू लख की कोई तारीफ नहीं है ये हिंदू क्या है और हिंदू इजन क्या है हिंदू मत क्या है हिंदुत वो क्या है ये लवज मुसल्मान लाए इस मुल्क में तकरीबन 14 साल पहले जब मुसल्मान इस मुल्क में दाखिल हुए तो मालाबार के साहिल से उनकी जबान में ये मुल्क हिंद कहलाथा था पहले से हदीसों में हिंद लव्ञोजू मौजूण ही हिंडुस्तान रसूल्लूं अजल स慈ल की जबान में था हिंद लव्ञोजू के नाम पर हदीसे हैं नभी अपिरूung से ख लास्वलम की इस बुल्क के रहने वाले जो थे उनकी जबान में जो यहां पर आए जो लोग शुरू में बिजनेसमेंट थे ताजिर लोग थे उन्होंने यहां के लोगों को हिंदी कहा यह हिंदी लख यहां के रहने वालों के लिए था मजभब का नाम नहीं था और वही हलके हलके करके हिंदी लख हिंदू हो गया आज भी अब हिंदू एक मजभब कहलाता है दुनिया का डिबेटे में लेके तीसरा या चौथा बाज लोग फिगर तीसरा देते हैं बाज चौथा तीसरा सबसे बड़ा मजभब दुनिया का मजभब हिंदू मजभब की कोई डिफिनिशन नहीं लवज हिंदू की कोई डिफिनिशन नहीं बहुत सैकलों कोशिशे की गई है कि इसको कैसे डिफाइन करें, क्या तारिफ बयान करें, कोई फिट नहीं हुई. एक Constitution of India के अंदर Hinduism को डिफाइन नहीं किया गया. Hindu लफ़ को भी डिफाइन नहीं किया गया. यह बड़ी irony है, बड़ी अजीब बार, कि दुनिया का सबसे ज़्यादा Organized Constitution, और उसकी सबसे बड़ी रहने वाली एक कौम जो हिंदू कहलाती है. उसके अंदर Hindu लफ़ की कोई definition नहीं, Hinduism नाम की कोई definition नहीं. हिंदूत का तो सवाल ही नहीं. इसमें, और हिंदू लफ़ बार बार आया, हिंदू marriage act है, हिंदू succession act है, और तरह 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 तो बहुत से हिंदू के नाम से act है. हिंदू क्या है, यह यह बताया नहीं गया, कि हिंदू कौन यह हिंदू क्या चीज़. अब उसमें सिर्फ इतना आता है, कि जब उसे explain किया जाता है, constitution में नहीं, जब experts उसे explain करते हैं, constitution की जबान में या उसको समझाने के लिए, तो कहते हैं, legally speaking, यानि कानुनी तोपर अगर हम हिंदू लख को कहें, तो legally speaking, हिंदू वो है, जो ना मुसल्मान है, ना सिख है, ना बुद्ध है, ना जैन है, ना पार्सी है, यानि हिंदू लख की definition, अगर legally भी की गई, जो वो एक negative definition है, positive नहीं है, मुसल्मान क्या है, बताया जाएगा, सिख कौन, पार्सी कौन, जैन कौन, बौध कौन, यह बताया जाएगा, हिंदू कौन, जो यह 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 नहीं है, हिंदू की कोई positive definition, मुसल्मत, तारीफी बयान नहीं की जा सकती, सिर्फ negative definition है, legally speaking, हमारे constitution की, एक्सपर्ट्सी कहते हैं, सिर्फ एक negative definition है, जो फला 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 नहीं है, वो हिंदू है, पहले इसमें जैन भी शामिल थे, बौध भी शामिल थे, इस्तिक भी शामिल थे, वो एके करके demand करते गए, कि हम अलग धर्म है, minority हैं, उनको status दे जाता रहा, तो अब यह है कि जो, इसके अंदर से जो इतने नाम आए, जो यह सब नहीं है, वो हिंदू है, यह तो constitution की बात थी, उसके बात फिर लव हिंदू भरा पड़ा एक constitution के अंदर, तो जिस चीज़ को define ही नहीं किया जा सकता है, दुनिया के सबसे ज़्यादा detailed constitution के अंदर, उसमें हिंदू के नाम से खूब कानून है, जो जग़ जग़ भरे पड़े हैं, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं, उनके तीन बड़े हैं, दो तो उनके वो हैं जिनके ये फैन हैं, मतलब जिनके अकिज़त मन्द हैं बहुत, दो शख्सियाद पास्ट की हैं माधी की, एक सावरकर, एक सौमें बीवे कानन, ये दो जो हैं, ये उनके जिसें फै़रेट कोई जिसें क academia, बहुत हितराम करता है, जिनके इज़त करता है, जो उनके हीरों हैं, ये दो हीरोज हैं, और एक उनकी जो पेरन्ट पार्टी है, ये थो सियासी बिंग हैं ना, राश्री स्वेम सेविक संका तो वो जो पेरेंट पार्टी है उस पेरेंट पार्टी के जो मौजूदा गुरू है मौन भागवत साथ इन तीनों ने हिंदू के बारे में क्या क्या कहा वो मिताना चाह रहा हूँ मौन भागवत अभी बेयान आया 25 दिसंबर को उन्होंने कहा कि 25 दिसंबर को जो बेयान आया उनका उसमें उन्होंने कहा कि चाहे कोई सी भाशा बोलने वाला हो चाहे किसी प्रांत कर रहने वाला हो चाहे किसी जगा कुछ करता हो चाहे इश्वर को मानता हो चाहे किसी तरह की पूजा पद्धती करने वाला हो चाहे किसी धार्मिक बिचार वाला हो या इश्वर को नहीं मानने वाला हो लेकिन अगर वो हिंदुस्तान में रहता है तो ये 130 करोड जो है ये पूरा हिंदू समाझ है ये सब हिंदू है इन में से कोई भी हो बद्चन है कमिलिस्त है ये है तो हिंदू है जो खुदा को नहीं मानते है अथिस्ट है हिंदू है एक खुदा को मानते है हिंदू है आरे समाजी जो बहुत से देवे देपनाओं को मानते है हिंदू है तो उन्होंने ये ही कहा ये जू फैक्टिल पॉइशन है और उन्होंने का हिंदू तो फिर ये एक तो टीस गरोन लोगों का पूरा समाज हिंदू हे ये बात बहुत दफ़ा कहे चुके हो एक बार उनोंने कही थी 2014 में अभी जो कहा हिदरपाद में कहा था 2014 में उनोंने कटक में कहा था कहा कि अगर जर्मनी के रहने वाला जर्मन हो सकता है अगर इंगलेस्तान के रहने वाला अगर अंग्रेज हो सकता है अगर अमरीका का रहने वाला अमरीकिका हीँ हो सकता है तो हिंदुस्तान का रहने वाला हिंदू क्यों नहीं हो सकता अब ये बाद नेशनल से है इसका कोई ताBack धर्म से नहीं हुआ जो हमेशें वो कहते रहें अलग-अलग लफजों में कही लकिन बात एक ही कही है उससे पहले 2009 में कहा था उनों ने कि यहां मुसल्मान इस बात को मान ले कि यहां के रहने वाले कहीं यह सब आनी गए कहीं से यह सब यहीं के पुराने रहने वाले हैं इन्होंने अपनी पूजा पदती बदल ली, ये सब पहले हिंदू थे अब पूजा पदती बदल ली फिर हमारा कोई इक तेलाफ नहीं है कोई इसमें तो किसी को कोई इकेलाफ करने की गुनजाईश नहीं है के बड़ी तादाद यहां पे रहने वाली चाहे उन्होंने खान लगा लिया उपने अन्नाम के आगे चाहे सेयद लगा लिया उचाहे शेयख लगा लिया उचाहे शेयख लगा लिया यहां की कास्टिंग से मतासिर होके बारत की आए वहां से तो फिर कोई कास्ट पकड़ नह इसलिके मैं तो चंद को जानता हूँ जाती तोर परसनल ये तहसे तालोग होगे नौ मसलिम थे और राशबूत थे इदर आए तो खान होगे और राशबूत आएंगे तो वो पठान बनेंगे कोई ब्रामन थे तो स्यद होगे तो ये जो उनको कोई कास्ट चाहिए तो यहां पर रहने वाले जो बाहर से कुछ लोग अगर दूसरे मुलकों से अगर आये तो सब उनकी उलाद नहीं हैं बलके यहां के रहने वाले हैं उन्होंने अपना एक दीन एक इख्तियार कर लिया इ पोई से कुछ पर दो हैं उन्होंने एक इख्तियार कर लिया तो मौहन भागवास साभ ने का हमें कोई अगर यह मानने कि यह लोग पहले यहां के औरिजनल हिंडू थे हमें इससे भी कोई इख्तियाश नहीं हैं और असल बात तो इन तीनों बातों से कोई इख्तियाश नह सब हिंदू है तो फिर बात ये नहीं होगी कि हिंदूओं को छोड़का और इनको छोड़का फला को छोड़का फिर जब हिंदूओं को आप ले रहे हैं तो हिंदू तो यहां के रहने जितने हैं सबी हो गए हिंदू का तालुख किसी मदभ से नहीं बचा तो फिर इस खाई कि अफगानिस्तान में कोई रहते थी और यहां के रहने वाले नहीं तो फिर वह हिंदू नहीं होंगे वह चाहिए जिस तरह की पूजा करते हूं इसलिए कि हिंदू तो वह जो यहां के रहने वाले हुए जो अरिजिन तो अगर Constitution की ये तारीफ हो तो ठीक है रहने वाले अमरीका के रहने वाले अमेरिकन यहां के रहने वाले अगर हिंदू, हिंदूस्तानी नहीं वो हिंदू कहना चारे है आप कहलो तो ठीक है हमारा दिन इसलाम हम यहां के रहने वाले आप अगर तारीफ ये बदल रहे हैं तो कोई इतराज नहीं है लेकिन बात ये है कि फिर उससे अलग कानून क्यों बन रहा है उन्हीं के पार्टी के जो जो पॉलिटिकल विंग है वो ये कानून बना रही है और भागवास साब कहे चले जा रहे हैं भागवास साब कहे चले इंदर आ गए तो फिर इक्तिलाफ खतम हो गया ना फिर तो इस खानून की कोई बिंजाईश नहीं बश्टी कि यहीं के लोग हैं उन्हों ने अपनी पूजा पद्दत ही बदी अपने अबादत करने का या अपना नेदाम कुछ और बतला मौन भागवास साब ने ये कहा अ प्रहे की यहां के रहने वाले कहलाएंगे बात खतम हो गई तो फिर अलग अलग गानून नहीं हो गई है के हिंदू के लिए कोई प्रयरिटी प्रहमून को पहीं अलग कर दिया जाएए ठीक है उनकी अबादत का तरीकम अलग है ये बाकी कुछ ओर लोगों का अलग अलग ह यहां के रहने वाले सब हिंदू हैं और बाहर किसी मुलक के अंदर जो यहां के ओरिजिनल रहने वाले नहीं है वो यहां नहीं आएंगे भी वो हिंदू नहीं होगे इसलिके यहां के ओरिजिनल रहने वाले नहीं है अफगानिस्तान से कोई आगया अगर वो औरिजल महा के रहने वाले थे तो कि हिंदू नहीं होगे वो चाहे जिस भी धर्म के मानने वाले हो चाहे जिस मध़ब के मानने वाले हो अब एक तरफ तो पार्टी के उनके चीफ ये कहते हैं और कहे चले जा रहे हैं आज ते नहीं उनका कोई ऐसा नहीं कि इस वक्त कुछ कह दिया हो नो उनका ये वियू पाइंट लगातार चला आ रहा है और कहे चले जाते रहे और आपके तो शायद इस वक्त ये बात समझ में आ रही होगी ये मेरे कहने से आ जाएगी अगर बहुत जादा अंदर कोई अलफास से कोई नफरत नहीं भर गई हो तो मैं तो खुद ये कहता चला रहा हूँ कि हाँ यहां के रहने वाले सब इंदू हमारा दीन इसलाम ये इसका धर्म से कोई तालुख नहीं कांस्टिटिशन भी तो माने इसे कानून भी तो माने इसे फिर कानून इस पर बनाई ये बजाए से ये एलाने के नागरिक्ता की बात बात को तैह होगी पहले तो कानून इस पर बने कि जितने यहां के रहने वाले वो सब हिंदू के लाया आजाय करेंगे तो के लाएंगे रहने वाले जैसे दो हीरोज हैं, हीरोज में से एक सावर करसा, सबसे पहले दो قومी नजरिया इन्होंने लिया था, हिंदू देन मुस्लिम दार टू डिफरेंट नेशन्स ये 1923 में सबसे पहले इन्होंने कहा था, फिर 1929 के अंदर दो राया, उस वक्छ कोई नان कहीं दो गौमी नजरिया का नहीं था, ये जो कहा जाता है, जेन्ह साव लए जेन्ह सावक की जब यहां की सियासत में नहीं चल सकी, कॉंग्रिस के अंदर इसमें नहीं चल सकी तो फिर उसके बाद उन्होंने ये दो कोमी नजरिया उन्होंने दिया कि मुसल्मान अलग और मुसल्मानों को अलग राज चाहिए और नेशन चाहिए उन्होंने सपोर्ट किया सावर करने वगा मुझे सौफ ही साथ इतिफाक है मिस्टर जिना से इस बात के अंदर के हिंदू और मुसल्म दो अलग कौमे हैं ये एक कौम नहीं हिंदू कौन है उसके अंदर हिंदू और मुसल्म तो दो कौमे हो गई हिंदू कौन है बात तो अभ वीर नहीं लगा रहा, उसमें हिस्ट्री में जाना पड़े था कि वो कितने वीर थे थे, तो वहराल इज़त से नाम लेता हूं सावरकर साथ, वो चाहे हमारे, हमें कितने दबर्दस्त उन से अक्तिलाफात हों, कितना ना पसंद करें, किसी बात के ओपर उनको, उनका मिज़ा लूट आप, अपने दोस्तों के थे, ये तो बशबन से उनके संसकार थे ये तरवियत, वो संसकार बढ़े होके उनके साथ रहे, नफरत वाले, जहां पर उनने बशबन से लूट मार की थी, ये लवज हिंदू तो सबसे पहले उन्होंने लिया था, हिंदू तो लफ का तो अधरी किताबे हैं, कदीम, वेट से लेके, उपरिशद हो, पुराण हो, महाबारत हो, गीता हो, रमाय हो, जितनी भी कदीम और किताबें, किसी एक में, किसी एक जगा लफ हिंदू नहीं है, मैंने आपको बता है तो, मसल्मान आये थे वहां से, उनसे हिंदी से हिंदू ही है, इसको मजभ से नहीं जोड़ा जा सकता हो, नहीं दिखाओ किदर है, सारी बैस हिंदू पर चल रही है ना, हिंदू राष्ट्र बनेगा, बहुत अच्छा है, बहुत खोशी से बनाई जिए, हिंदू क्या है, कोई, मालूम तो हो ना, किस दिर आया, किस स्क्रिप्चर के अंदर आया, किस किताब के अंदर आया, कदियों, वहाँ 14 साल पहले मुसल्मानों ने ये नाम दिया, यहां के रहने वालों, हिंदी दिया तो बदल के हिंदू हो गया, असलन मुसल्मानों का दिया हुआ है, यह भी इस दिया है, मुसल्मानों को इस से कोई, वो नहीं होन यहां बार्टी जिंद्ट पारटी दे participar हैं हूं लोगों से कैना चाहतें को ही हूं आज अपने आपके हिंदु कहते हैं कि आप माने लिजे ना सु셔서 fiallर ने रहने वाले संब इसका मजब से कोई तान लोग नहीं है। ये उनोंने डिफिनीशन दी थी, मैं बता रहा था। सावर्कार साथ ने हिंदुत की लश्का तो वजू दी नहीं था। बात को इनोंने हिंदुत दिया। Two-kah कि पुनबहूमी भारत ओर जिसकी पित्र भूमी भारत भारत पित्र भूमी भारत का मतलब पुर्खे भारत के हों चाए वो जा के मौरिश वर भारत के हों। कितनी से नसलों पीशे जाएंगे इसकी भी तो बात होगे ना बैद तीन नसल पहले चार नसल पहले छे नसल पहले या हमेशा हमेशा की बात कीजिए हज़रत आदम हिंदुस्तान में उतरे हम मानते हैं पूरी दुनिया जो है वो ओरिजिनल उसका जो वतन था वो यह था अब जो फिजी में चले गए मौरिशत में चले गए उन से तो पहले के यहां पर है जो यहां के बाशिन दे थे और उनकी समझ में आता चला गया उन्होंने एक निजाम अपना लिया कि यह दुरूस्त है यहां के बाशिन दे तो जो फिजी और मौरिशत में चले गए यह तो उन तो मौन भागास साब ने कई मरतबा कहे चुके हम कहते हैं सारे हिंदुस्तान में सारे अपने आपको जो हिंदू मानते हैं वो मान लें इस बात को हम तैयारे हम वेलकम करते हैं इस बयान को और इसके मताबिख कांस्टिटुशन के अंदर अपनी तर्मीन कीजे कि हिंदू कौन है, हर एक का दीन मदभ अलग होगा, जो हिंदू अपने आपको इस वक्त कहते हैं, उन में सैक्ड़ों है, ये तो बनियादी अक्तिलाफ हुआ के, एक खुदा को मानने वाले मोटी मोटी थी, वरना तो सैक्ड़ों है, सब के तरीके अलग अलग है, नए मदभ बने अब से सतर साल पहले ब्रह्मा कुमारी एक नया मोटी मुजूट में आया, बिलकुल नया, जिसकी एक सुई के नुक के बराबर कोई चीज़ इसने से नहीं मिलती है, पुराने जो, यहां पर सनातम्दम कहलाता है, उसे, वो भी हिंदू, धर्मेक नया, उनके गुरू नये वो गुरू जो है, उन्होंने का ये थे इश्वर, ये खुदा थे, इंसानी रूपधारन कर लिया था, उन्होंने ब्रह्मा बाबा कहला हूँ, कोई और आइन्दा जाके नया बन जाए, वो भी हिंदू होगा, नया धर्म हो जाए, तो अजीब और गरीब तो उसकी ड जाता है, सियास्त चलती लिगायत के, हो कहते हैं हमें हिंदू से निकल के मिनॉरिटी बनाया जाए, सिखों की डिमांड चली थी मान ली गई, जेनियों की डिमांड चली थी मान ली तो निकालने का मसले ही क्यों पैदा होता है, जब इसका कीसी धर्म दिन से तालुक नहीं और खाली यहां के रहने वाले निवासी, हाँ निवासी कबस है, उनका पितर भूमी भारत हो, यह तो एक बात हुई तो उसके लिमिट ते होने चाहिए कि तीन नसल पहले है, छे नसल पहले है, साथ नसल पहले हो, करें ते हैं थी, कि यानि अब जितने बच्चे उनके पैदा होते चले जारे हैं, बाहर मुल्क के अंदर वही का, पासपोर्ट सब कुछ वही का, लेकिन उन्हें पुरानी एक बात याद है, कि हम लोग यहां से शिफ्ट हुए थे, तो बिल्को हिंदू है, बात यह कि सबसे पुरानी बात जो हैं, और फिर यह सिर्फ इसलाम साफ लग्दों में नहीं कह रहा, यह तो यह जो रामाएन, यह जो यहां की बॉली में पढ़ते हैं, रामचरी आनस को रामाएन कहने लगें, उसमें लिखा हुआ है, कि दुन्या के सारे लोग जो हैं, वो उनकी ओलाद हैं, जो भूमी नहीं, वो दूसरी शर्त है ना, पुन्यू भूमी, पुन्यू भूमी तो हो गई दुन्या के सारे, दुन्या के सारे इनसानों की पुन्यू भूमी हो गए, अगर पहले नभी और भूसल्मानों के तो खास्तों से जानते हैं, हदरत आदम, इसलाम के पहले नभी, जब अल्ला ने उनको उता रहा तो इस सित्ते जमीन के उपर उत्रे इस बूबाग के उपर, पुनु भूमी तो हो गई, तिर्फ लोगों को बतानी की दरुवत है, आम नॉलिज नहीं है, एजुकेट कर दें, और वो भी मानने इसे, मेरी दबान पर थोड़ी मानने, हमारी त उनों भूमी भारत होगे, पितर भूमी भी, अब ये डेफिनिशन लाके कुछ लोगों को अलग करना चाहते ते नहीं हो पा रहे हैं, अलग कोई डेफिनिशन लाकर, कुछ लोग अलग सार्ट आउट नहीं हो पा रहे हैं, एक और गुरू उनके विडेका नंद, नहीं ये सारे लोग जितने यहां पर है ये बिलकुल गलत धाड़ना है बिलकुल गलत तस्वर हैं कि हसी आती इस बात के उपर के यहां पर तलवार से उन्होंने ताकत से इसलाम पहला दिया लेकिं ताकत से इस्लाम फेलाते तो सब मझबूत रोते हैं सब से कमज़र तबकह मसल्मानों का है हम चारों तरफ देखते हैं सबसे गरीब लोग लोग, कमज़र लोग Mysल्मानने असल में हिंदू समाज में यह किया कि उनके जागिर्दारों ने और उनके यहां जो लोग ताकत वाले थे उन्होंने इनको समाजी बराबरी नहीं दी तो यह लोग उदर चले गए यह ताकत से नहीं पैला इसे हिंदू समाज दोबारा गोर करें कि अगर तुम उनकी घर वापसी कराओ कि हिंदू समाज दोचे तो अब किस वर्ण में लोग गए अब तो किलियर रहे नहीं कि यह कौन सी कास्ट से कौन कौन आया था बड़ी तारद आज भी खुबल करती हों ब्रहमन भी होते हैं इन्हें वापस कौन सी कास्ट में लोग किसको तो यह सवालों लोने उठाए थे व पिर वो इन राइटिंग हिंदी में भी हैं इंग्लिश में भी हैं विवेगनन साहित के नाम से या विवेगनन वर्क्स के नाम से तो उसमें है लिखा हूँ उन्हों लिखा था कि उसको जवाब में लिखा कि वेदान्ती वेदनी वेदान्ती मस्तिश्क वेदान्ती ब्रेन اور इसलामी जिसम इसलामी शरीर ये भविश के भारत वरिश की आशा है मस्तग्मिल के हिंडूसतान की उम्मीद है अब उनकी एक फलस्फा था व्य 성्त एक फलस्फे का नाम व्य धान्त का वेड़ से तल्लिक नहीं एक फलस्फा है व्य उने भी खाता कि सारी दुनिया विदान्त को मानने विदान्त इतनी उची चीज ए कि लोगों की सारी दुनिया की कभी समझ में नहीं आएगा ये कभी majority religion नहीं बनेगा तो बेहराल उनों ने कहा कि वेधान्ति दिमाख यानि फलस्फा तो वेधान्त का लिया जाए शरीर सिलाम का ले लूँ अब इसमें ये अलग बात है कि मैं तो कोट कर रहा हूं उनके लिए हम नहीं कहरें कि हम उस बात को पूरा मानते है कि विदान्त की दिमाग हम ते करनें कि विदान्त का निजाम बेतर है सही है या फुरान का निजाम दरूस्त है उसकी वो बत अलग लेकिन उन्हों ने कहा कि इसलामी शरीर और उसको बहुत सी जगा बहुत से और लेटर्स में अपने लिखाए उनका मकस्सावाश सब लोग बराबर हैं दूसरी और बहुत सी चीज़ें अब शरीर का मतले जो सामने का कानुन है विदान इसलामी कानुन इसलामी विदान वो कहरें लेलो और फलस्फ़ा लेलो विदान का ये है एक मस्टखबिल के हिंदोस्तान की उम्मीद वेवे किनन्द तो यह कह है रहे है कि यह सब ले लो तो फल conspir की बात उनकी अपनी जगह लेकिन वो कहते हैं यह सारे कानून जितने भी हैं इस्लाम के सबसे अच्छे मुस्तफबिध के भारत बागत की उम्मीद है एक यह हीरो हैं जे मुझे मालूम नहीं उनों लुगे होंगे सियासी मसलियतों की वजा से बैकबर्नर में डाल दिया होगा इसमें से जो भी बात हो मैंने मोहन भागवत की बारे में बताया आपको जो उनके मौजूदा उनके एक तरीके से आपकी दमांदमेएमीर उनकी पार्टी के सरसंचालक और उनके जो दो हिरो थे वो उनके दिलों में नफरत थी एक के दिलों में तो बहुत थी तो उनके दिल के अंदर अपनी जगा पर थी नफरत थी सावर करके लेकिन जो बाते उन्होंने कहीं जैसे उन्होंने हिंदूों को अलग करना चाहा मुसल्माओं नहीं हो रहे अलग पुनु भूमी हमारी भूमी हमारे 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 भ सूरत औरतों के नाम हिंद रखते थे हिंद हिंदा सर्दमीन से बड़ा लगाओ था एक तरह था उनको अरबों को हमारी तो ये दोनों उनकी डेफिनिशन जो है वो हमें एक्सक्लूड नहीं करती निकलती नहीं बार विवेका नंद की तो और कहती है लेकिन जैसे हो जाओ जो इनके कानून है जो इनका जाबते हैं वो ले लो विवेका नंद का तो ये ख्याल है और मौन भागवस साब कहते हैं इन सब को माना जाना चाहिए ये अलग क्यों अपना एक कानून उसमें से लेकर आ रहे हैं और चला रहे हैं सबसे अलग है ये तो उसके सावरकर के भी खिलाफ हुआ उनकी बात हम माने लेते हैं तो उस पर आके बैटके बात कर लीजे ला सावरकर की तारीफ के भी खिलाफ हुआ विवेका अलंद की तारीफ के भी खिलाफ हुआ मौन भागवस सब की तारीफ के भी खिलाफ हुआ ये क्यों एक अपना टुकड़ा अलग लेकर आ रहा है असल में तो बात ये है के बताईए लोगों को और कहां रखें है अदालत में तो ले जा नहीं सकते है अदालत पांच मरतबा सुप्रिम कोर्ट पांच मरतबा ये कह चुकिए है के हिंदुत इसे way of life 90 साल पुराना लख है सावर कर ने दिया था उसे पहले लख नहीं था हिंदुत लगे हिंदुतुत लगे एक नफरत की फिलॉसफ़ी को नाम दिया था हिंदुत उसे कह रहे है इसे way of life जैश्टाब को कटेरे में तो नहीं खड़ा किया सकता है कटेरे में तो हम खड़े होते हैं जैश्टाब तो फैसला देते हैं जैश्टाब से सवालात नहीं की जा सकते हैं जैश्टाब सवालात कर सकते हैं अगर उनसे सवालात की जा सकते हैं सवाल करते के वे अफ लाइफ का मतलब क्या है पांच मरतब़ दिया है एक दफा नाइटी फाइव में दिया जस्टिस का नाम मुझे याद नहीं कि नाइटी फाइव में जो फैसला आया था एक बिल्कुल अभी दिया इजस्टिस ठाकुर थे उस वक्षी जस्टिस अच्छा दिया पांच बार फैसला आया कि हिंदू ते ले उफ लाइब मैं अर्ज़ कर रहा हूं कि अगर हम जश्ट आप से सवाल कर सकते मैंने अपने हिंदू जानने वालों से किया वो तो गरबढ़ा गए उन्होंने भी यही कहा था चार सवालों में गरबढ़ा गए उसके बाद एक किताब पकड़ा दिया आप इसे पढ़िए आपकी सब समझवाए जाएगा बस मतलब खुद तो उसके बाद तीन तीन चार सवाल के बाद उनके पास जवाब नहीं थे तो उनसे सवाल करते हैं वो भी चार सवाल से आगे नहीं पर पाई चाहे जितने जीनियस जज हो किसे कहते हैं वे आफ लाइफ लाइफ क्या भाशा को कहते हैं तो भाशा है तो पर हर थोड़ी दूर पर अलग है? इतनी लांग में दुनिया में कहीं नहीं, जितनी यहां पर है. वीअफ लाइफ क्या खाने पीने को कहते हैं? खाना फिऩिए तो हर थोड़ी दूर के अलावा जो खाने पीने की पसंद अलग is पूरे हिंद। के अंदर इतने ज्यादा डिफरेंट पसंद नापसंद खाने पीने की दुनिया में किसी एक मुल्क के अंदर नहीं जहां भी आप चले जाए वे अफ लाइफ का लिबास को कहते हैं हर एरिये में चले जाए है हर स्टेट का जो ट्रेडिशनल लिबास है वो अलग है वेश-ब पहचाने जाते हैं अगर चलकर आ रहे हो तो बात करने से पहले पहचाने जाते हैं कि कहां के रहने वाले होगे अगर अपने यहां की ट्रिडिशनल लिबास पहने को सब एक कॉमन पैंचर पहन कर नहीं आ जाए तब तो बोलने के बात पहचाने जाते हैं बोलने से पहले प कर दाव को मानने वाले हंथ सेखलों हजारों देवी देफ़ता हूं और मुहावरे में तो आता है 33 परों देऴी देप्ता हूं को मननने वाले। और बromeunted was a situation को षड़ 벌써 की प match क को छो कुछ हिंदु कहलाते हैं तो पिर इसका तालुग रिलीजन कहने पर इसरार करते हैं? रही हिंदू नहीं. पहलो एक चीज़ काॉम है नहीं. वह है उनका सर नेम उनकी जाती. वह भी जो खुदा का नहीं मानने वाला होगा. दर्म नहीं को बुरा कहता होगा, उसके नाम के वियावे आगे लगा होगा, शर्मा लगा होगा, अवस्त्री लगा होगा, कोई नाम लगा होगा, किसी तरह का गुपता लगा होगा, कास्ट, इस कास्ट के बगेर को हिंदू नहीं होगा, चाहे वो मखब का बागी हो, वो जो कास्ट SNRK के लड़ाई लड़ने वाले ओपन इमानदारी से लड़ने वाले बड़े अच्छे लोग हैं बहुत जिंदगी उन्होंने सर्फ कर दी कास्टिंद के खिलाफ लड़ने में उनके अपने नाम के साथ कास्ट लगी हुई है इस कास्टिंद से निकल कर नहीं जा सकते हैं और वो का अर्मों से है पेशे से है वेवसाय से है अच्छा होगी विगड़ गई होगी अब ठीक कर लो ना अब जो भी बुरा हो ब्रहमन के घर पैदा होने वाला उसे शूदर कम से करो हमारे सामने कभी डिकलेयर भी तो करो ये शूदर होगा आइंदा से फिर कोई भी अच्छा हो जो जने शूदर कहते हो उनमें जो भी अच्छे अखलाक हो और किरदार को उसे हमारे सामने ब्रहमन डिकलेयर भी तो करो आइंदा से ब्रहमन होगा ये और किसी ब्रहमन का बेटा ब्रहमन नहीं माना जाए ना फिर जन्म से हटाओ ना जबान से कहते है ले पाकोती करने के और हिंदू कैसे हो जाए किसी जाती में जाएंगे न, कौन सी जाती में लोगें, तो भी इसके बिना तो हिंदू होते ही नहीं, एक चीज ए जाती वाद, प्रहमान च्हत्री वैशुदर, सिर्फ इस एक चीज़ को तो कह सकते हैं, कामन कल्चर, उसके अलबा है कोई कामन वो जो हेटफुल है जिसे सारी दुनिया जिस चीज़ के उपर थू तू करे जिसे खुद अपने मूँ से डिफेंसिव हो जाते हैं कि नहीं नहीं इसका यह अर्थ नहीं है और अर्थ वही होता है उनका अपना बेटा कराना यह कराना भी किसी शुदर के बेटे को भी तो फिर बात यह है कि जिस चीज़ पर खुद डिफेंसिव हो गए इसका मतलब मान रहें है तो गलत हम किसी की दलील का जवाब नहीं जिसे दुनिया बें कहीं और था तो उन्होंने उखाड दिया कि पैदाइश की बुनियाद के ओपर गोरे काले का फरक था खतम हो गया व होता है जिसके हाँ जाती यह हिंदू है उसके अलावा थो कोई हिंदू नहीं इसके अलावे कोई चीज है ही नहीं कि क्या वेयिज़ पैंँपाइश जज्ज़ों ने Рखता इय जच सवाल नहीं किया जा सकता लिए है आयसी तो आए एके हैंके बनकरे फैसले और वह पर व यह ऐसे ही है यही माना जाएगा या कम से कम यहां यह ऐसे ही माना जाएगा अब यह इतने से पॉइंट्स है बहुत से जो ग़रों फिकर के हैं इसको कहां ले जाए और किस की अदालत में ले जाए अदालत तो पहले फैसले दे चुकी अदालतों के कुछ और फैसले भी हमने आदलियापे से भी उड़ गया बड़ी बड़ी अदालों तो के उपर से भी उड़ गया कहीं अगर जिसे हम कहते है इतमाद तो एतमाद ह thereby वह लेकर जाए पर आवाम की अदालत को लेकर जाए हैिบ लोगों को एड्यूकइट कियो ने बताई है ने कि यहां की अदालत का मसला तो है कि वही कातिल वही शाहिद वही मुंसिफ ठहरे अकरबा मेरे करे कतल का दावा किस पर अरे घर वाले पर जो वो है रिश्टेदार वो किस पर किस पर कतल का दावा करे अकरबा मेरे करे कतल का दावा किस पर वही कातिल वही शाहिद गवा भी वही मुंस जालत में लेकर जाएं अवाम मिस गाइड होते हैं अवाम तो कम से कम ये तो वो अपनी एक चीज चला रहे हैं अब बता रहे हैं तो हम जाने की कुछ चिर रहे तो आप बताईए समझाईए और हम बैटकर बात करें कौन हिंडू और क्यों नहीं हिंडू की सब के अंदर सारे आते हैं फिर इसके लिए हिंदू के लिए अलग कानून क्यों बनेगा इस हिंदूस्तान के शेरियों के लिए होगा जो कुछ होगा इसमें कहीं वो यूनिफार्म सीविल कोड नहीं आता हिंदूस्तान के शेरियों के लिए बनेगा लेकिन हिंदूस्तान के शेरियों के अंद सिविल कोट के सबसे पहली मुखालफ़त तो डॉप्टर राजेन परशाद नहीं की थी और फिर सारे बड़े-बड़े हिंदू लीडरों और साधू सांध समाज नहीं की थी इसलिए कि हर सोड़ी दूर पर पर पर्सणल दोसों से ज़्यादा परसनल लाओ हिंदुस्तान के अंदर हर एक के दिमाग में यह मुस्लिम परसनल लाओ दोसों से ज़्यादा हैं नहीं कर सकते खतम यहां नौर्थ इंडिया के अंदर परसनल लाओ में आती क्या चीज़ हैं शादी वियाव वेरास इस तरह की चीज़ें आती हैं बाकि तो कानून एक है तो इन सीविल साथ गोतर के अंदर की नहीं हो शादी नहीं हो सकती गुजरात में कानून यह कि एक गाओं के वो चाये 50 गोतर दूर के हो एक गाओं के एक लड़के एक लड़की की शादी नहीं हो सकती वह यह वहां का कानून है हर गाओं का वहां के बिलिच का और करनाटक में कानून यह है मदबी कानू करनाटक की अकसरियत का सारे वहाँ के समाज है उसका करनाटक के जो आज अज हेंदू कह लाते हैं अनों का कि मामु भांजी की शादी होती बलकि प्री फरे बिल temperatures होती कि पहले पहले ये अगर ये रिष्टा नहीं है किती도록 अरफनी नहीं भपार, तो कहीं और लड़की को देखा लगा को बना मामू सिसखादी projets को को अगर इसा उम्र का है, तो तो मामू भांजी की शादी होती है, जो इत्राखे यहां पर लोग करते हैं किlectricチャक कर दिह क्ला कर तुम किस्टम ये है कि मामू भांजी की शादी होती है उसे नहीं खतम कर सकते हैं पहाड़ियों के अंदर उनके अलग पजनला नहीं खतम कर सकते हंगामा रिबेल हो जागा बगावत हो जाएगी यह तो यह अपना अड़े रहे वो सारह दोर मुसल्मानों की तरफ दिखाते रहें क किस darf Uniformfish बताइए नर यूनिफरम में है सबके लिए एक हो पिर ये मत करना कि इस इस ऐलागे के लिए यलाग यूनिफार मी बना देड़ा वरना फिर जिसनके जैसे समय वैसे रह लेतो असल बात ये कि पर यहां के बाशिन दे जो है वो सारे ये चीज़ भागवस साब कह रहे हैं हमें दिल से तसलीम है लेकिन उसको हकीकत में लाईए यह नहीं कि जहां पर उनको जहां दिल में नफरते हैं वहां उसको हटा कर हम हिंदू और फ़लाँ नहीं और भे बाकि केरें गहीं कि था हिंदू ये भी के थे है साथ में कि हुर्ण है कि थे हैं कि तुम लें व्रेहए है नहीं तो सब रहने वार लए है, दोनों बहुत नहीं हुआ है। गरने यहीं के रहने वाले हैं, किसी एक बात पर्टिकॉल हो, फिर उससे हम फाइनल करें, असल में तो अवाम की अदालत में लेकर जाने का है, अपने तोर पर, आप तो तब लेकर जाएंगे जब आप हिंदु अवाम से आपके कोई संबंद तालुकात भी हो, लेकर कैसे जा और जब तालुकात मामलात होते हैं, उसके अंदर अच्छे अंदाद में कोई बात रखी जाती है, तो जो जायल बात होती है, अकसर ज्यादाता रहता होता है, कुछ अद्धन भी होते है, ज्यादाता रहता होता है, कि समझ में आती कि बात तो आपकी बहुत जन्मिन है, आ आप पहुँचिए उन तक आपका कामी है ताहर एक तक पहुँचना अब देखिए इसे जो असल में जो पर्मेंट सलूशन से वो यह चीते हैं और बाकी तो बरना तो फिर बात यह है कि जब कातिल भी वही और जब जब ज़ज भी वही तो फिर आप तो पतल होते रही है जो सलूशने जो पायदार है उन पर गोर कीजिए फौरण नहीं आइंदा जाए और पिर कुछ और है असल पायदार हल में पहले बता चुकों बार बार नहीं कहुँगा कि एक ही बात रिपीत करते हैं उसे देखिए उसे सोची और उस पर गोर कीजिए इंशाला हालाद बढ़ करने वालों ने लोको को ठोट कर लिया अपने चारू तुरफ बढ़ते जा रहें चो पृर वो मखबत करने वाले थे कहा एधर बेथे थे थे वहो निकले होते और इस्लाम में तो महबत करना सिखा है ना सारी इंसानियत से शर्फ इंसानियत दिया वरकत कर्रमना बनी आदम सारी बनी आदम को दुनिया के सारे असद आदम की जितनी उलादे उन सब को काबल एक्राम बनाया ये शर्फ इंसानियत थे कि दुन्या के सारे इनसानों वो उने के अपना जवाब देंगी जो गलط तरीके को पर निकल गए कुछ गल्ध उनको वो भी उनको भी समझाना बताना हमारा काम था हमारा काम तो तह महता जब हम जाते हैं या हमसे पूछने आएंगे अपनी पूजा करने थे पहले के कैसे किया करो आप जाएंगे बताएंगे कि क्या सही है क्या गलत है तुम्हारे लिए नहीं पहुचे तो फिर वो जो नफरत करने वाले हैं उन्होंने आपको आईसोडेट करने के बाद उनका अब बाकी हमारे इनको अलग करो जो इन इन सबसे अलग हटने के बारे हैं वो सब एक ग्रूप है वो हिंदू है अब इस हिंदू की डेफिनिशन निकल कर बदलिये कुछ वक्त लगता है लेकिन अगर आप लेकर चले आगे वक्त लगने दीजिए इसमें भी तो वक्त लगए ना यहां तक आने भी उसमें भी वक्त लगेगा कोई शॉट टरम एक दिन का सुलूशन कोई नहीं हुआ करता लग ताला आपको समझता फरमाए और अमल करने की ताफिक बादा फरमाए झाला आपको आपक।